Karanth जी संभवतः 1956 से लेकर 1960 तक Banaras में थे। Karanth जी मेरे मित्र तो नहीं थे, मुझसे बड़े थे। मैं आदर से उन्हें देखता था। लेकिन एक अजीब सी बात है कि Karanth जी को जब भी Banaras में मैंने देखा, सड़कों पर, घाट पर, विश्वविद्यालय में या कहीं भी, प्राय अकेले देखा। और यह उनका अकेलापन शायद Banaras में ही नहीं था। बहुत अच्छे इंसान थे, बड़े खूबसूरत थे, काली सी दाढ़ी थी, लंबे से थे, पतले से थे, चुंबकीय व्यक्तित्व था उनका, खींच लेते थे किसी को, लोग उनसे मिलना चाहते थे, बातें करना चाहते थे। लेकिन जब भी उन्हें देखा मैंने अकेले देखा। और सिर्फ Banaras में नहीं, भोपाल में भी मैं उनके घर गया था, वहाँ भी अकेले ही थे। दिल्ली में भी मैं उनके घर गया था, प्रेमा जी उनके साथ रहती थी, तब भी Karanth जी थे और मेरे साथ विजय मोहन थे। यहाँ आए थे नाटक करने के लिए, स्कंदगुप्त, सारा कुछ अलखनंद देख रहे थे जब नाटक चल रहा था। Karanth जी विश्वविद्यालय के अतिथि गृह में अकेले कमरे में पड़े हुए थे और मरने से पहले आए थे Banaras में, एबीसी आर्ट गैलरी में मुझे खबर भिजवाई थी, मैं गया था उनसे मिलने के लिए। उस वक्त भी Karanth जी अकेले ही थे। तो उतना अकेला आदमी पता नहीं क्यों इतना प्यार करने वाले लोग उन्हें थे, दिल से चाहने वाले थे, सम्मान बहुत था उनका, सब कुछ था, लेकिन वह अकेलापन क्यों था उनके भीतर, ये आज तक मेरी समझ में नहीं आया। एक तो ये बात, ये मुझे मालूम हुआ हैदराबाद में कि ऐसा क्यों था। उनके बहुत ही प्रिय शिष्य, शिष्य थे, उड़िया हैं वो, उनसे देर तक बात हुई, मैंने पूछा था उनसे कि ऐसा क्यों था। तो एक तो, लेकिन ये बात के दिनों की बात हो सकती है, उनका उनकी कोई संतान नहीं थी और ये अंतिम दिनों में उन्हें ये तकलीफ थी, संतान न होने की तकलीफ। लेकिन हमें लगता है कि उनके पूरे व्यक्तित्व में ही एक वैराग्य भाव था, काम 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 और फिर निष्काम।
तो एक तो ये चीज़ मैंने देखी। दूसरे, वस्तुतः वे जब पीएचडी करना चाहते थे तो वे चाहते थे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, जो हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे और बहुत बड़े विद्वान, बाण बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक, आलोचक, पूरे देश में सम्मान था उनका, वे चाहते थे अपना शोध करना, पीएचडी करना पंडित जी के साथ। शायद पंडित जी के यहाँ जगह नहीं थी, उन्होंने अपने निर्देशन में उन्हें नहीं लिया और बाध्य होके कारंत जी को शोध करना पड़ा डॉक्टर जगन्नाथ प्रसाद शर्मा के अंतर्गत। दिल से चाहते नहीं थे उनके साथ काम करना। Banaras में रहने के लिए रजिस्ट्रेशन करवा लिया था सिर्फ, लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं मन में तय कर लिया था कि उन्हें शोध नहीं करना है शर्मा जी के साथ। उन्हीं दिनों जब राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय शुरू हुआ, अलकाजी उसके सर्वे सर्वा हुए, तो जब एडमिशन होने लगा तब कारंत जी को एक मौका मिल गया Banaras छोड़ने का, वरना Banaras छोड़ना नहीं चाहते थे, वे चाहते थे ही रहना। हम्म, लेकिन नाट्य विद्यालय के कारण हमारे ख्याल सन साठ में ही वे Kashi हिंदू विश्वविद्यालय और Kashi छोड़कर चले गए। वो एक बहाना था। एक और बात जो कारंत जी के बारे में कहना चाहता हूँ, ये माना जाता था ये कि Jaishankar Prasad जो हिंदी के सबसे बड़े नाटककार माने जाते हैं, उनके नाटक अभिनीत नहीं हो सकते, मंचित नहीं हो सकते। ये लोगों की धारणा बनी हुई थी। जितनी किताबें लिखी गई थी उस समय तक, प्राय हर आलोचक ने कहा था कि प्रसाद जी के नाटक अभिनय नहीं हैं, इन्हें खेला नहीं जा सकता, सिर्फ इन्हें पढ़ा और पढ़ाया जा सकता है। ये धारणा बनी हुई थी। Kashi में और Kashi हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ने का परिणाम यह हुआ कि Jaishankar Prasad कारंत जी के लिए उनके नाटक एक चुनौती की तरह हो गए और उन्होंने तय किया कि और कुछ हो या न हो, लेकिन प्रसाद के नाटक मैं करके रहूँगा। और हमें लगता है कि सन 1973 में जब वर्कशॉप उन्होंने चंद्रगुप्त नाटक के लिए लिया और वर्कशॉप का काम Banaras में शुरू किया, तो चंद्रगुप्त नाटक चुना उन्होंने, और क्या अद्भुत नाटक किया था।
कारंत जी ने। ये उन्हीं की प्रतिभा का कमाल था कि ढाई तीन घंटे तक दर्शक बंधे रह गए और लोगों ने देखा और यह धारणा टूटी कि प्रसाद के नाटक खेले नहीं जा सकते हैं। एक, लेकिन प्रसाद, Jaishankar Prasad, मुझे लगता है कि बराबर हांट करते रहते थे उन्हें। ध्रुव स्वामी ने नाटक भी किया उन्होंने। जिस नाटककार को जय Jaishankar Prasad को कोई भी निर्देशक छूने का साहस नहीं करता था, क्योंकि माना जाता था कि खेले नहीं जा सकते। उसमें गीत हैं, बड़े-बड़े लंबे-लंबे डायलॉग हैं, पात्रों की भरमार है, युद्ध है, जंगल है, पहाड़ है, क्या-क्या नहीं उसमें। हम्म ऐसे नाटक को खेलने का साहस, मंचित करने का साहस कोई निर्देशक नहीं करता था। मुझे ऐसा लगता है कि Banaras में रहने, पढ़ने, लोगों से मिलने जुलने का ये प्रभाव था कि Jaishankar Prasad को कारंत जी ने चुनौती के रूप में लिया और प्रसाद के नाटकों को किया और एक तरह से दर्शकों के समाज को, दिल्ली को, भोपाल को, Banaras को, इलाहाबाद को एहसास कराया कि ये नाटक खेले जा सकते हैं और अद्भुत नाटक हैं। तो मंच के लिए ये विश्वसनीय है, यह एहसास कराना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। वरना मुझे नहीं ध्यान है कि स्कंदगुप्त या चंद्रगुप्त को इनसे पहले इस तरह से, इतने आकर्षक ढंग से एडिट किया उन्होंने। हाँ, लेकिन वे सारे महत्वपूर्ण अंश रह गए उसके और गजब का इम्पैक्ट पड़ता था दर्शकों पर। इस चुनौती को स्वीकार करने वाले अकेले कारंत जी हैं। अद्भुत किया था उन्होंने और इसे भोपाल में किया, इलाहाबाद में किया, Banaras में Kashi हिंदू विश्वविद्यालय में किया और खुले में किया यहाँ मधुबन में, जिसमें हमारे ख्याल हजारों की संख्या में छात्र छात्राओं ने देखा था। तो जहां दूसरे निर्देशक अपने को असमर्थ पाते थे, वह कारंत जी के लिए चुनौती हुआ करता था नाटक। ये खासियत उनकी। एक ही दौर मैंने नाटक तो देखा है, कारंत जी का ही नाटक देखा है, मृच्छकटिकम, और मालवी में किया था उन्होंने भोपाल में, मैं था उन दिनों और हमको ले गए थे कारंत जी देखने के लिए, देखा था मैंने। कारंत जी जैसा संगीत का सेंस रखने वाला नाटक के अंतर्गत जो स्पेसेस आते हैं, गैप्स आते हैं, या कोई इस तरह का बहुत ही संवेदित करने वाला, हिला देने वाला दृश्य हो, वहाँ कैसे म्यूजिक का इस्तेमाल किया जाए, या युद्ध के समय म्यूजिक का कैसे इस्तेमाल किया जाए, ये सारी चीज़ें मैंने कारंत में देखी थी। और संगीत का वैसा सेंस रखने वाला और मैंने किसी डायरेक्टर को नहीं देखा। अद्भुत था। और यह शायद इसलिए था कि संगीत की शिक्षा उनकी Banaras में हुई थी, और Banaras में भी पंडित ओंकारनाथ ठाकुर से शिक्षा ली थी उन्होंने, पढ़ा था। हालांकि कोई नाटक किया था उन्होंने जिसमें ओंकारनाथ ठाकुर का ही मजाक उड़ाया था, तो ये सब करते थे वो, लेकिन लेकिन अद्भुत था वो संगीत का जो कि जो सेंसिबिलिटी उनके भीतर पैदा हुई थी वो पंडित ओंकारनाथ ठाकुर से ही पैदा हुई थी। और पता नहीं क्या उस नाटक का नाम था, मुझे नहीं याद। वस्तुतः जब वे यहाँ आए थे, नाटक का माहौल नहीं था Banaras में। Kashi हिंदू विश्वविद्यालय में कोई नाटक नहीं खेला गया था मेरी जानकारी में तब तक। अभिनेता भी नहीं थे, अभिनेत्रियां भी नहीं थी। अभिनेत्रियों के होने का सवाल नहीं था उन दिनों। जो अभिनेत्रियों का जहां रोल करना पड़ता था वहां गांव के, कस्बों के, इधर उधर के नाटकों में लड़के ही लड़कियों का रोल किया करते थे। और Kashi विश्वविद्यालय में तो सवाल ही नहीं था किसी लड़की के अभिनय में आने का। इसलिए कारंत जी करते ये थे कि साल में एक या दो बार एकल नाटक किया करते थे, अकेले अपने दम पर, छात्र संघ की ओर से या किसी की ओर से वे एकल अभिनय करते थे। मैंने देखा नहीं लेकिन सुना है, इसलिए कि हमारे भाई जो हिंदी के जाने माने आलोचक हैं नामवर सिंह, जो कारंत जी के गुरु भी रहे हैं, जिनका वो बड़ा सम्मान बड़ा सम्मान करते थे, वे जब नाटक देख कर आते थे कारंत जी का एकल अभिनय, तो चर्चा करते थे घर में। तो इतना मुझे बोध है कि एकल अभिनय किया करते थे और बहुत अच्छा करते थे। और उनके इस एकल अभिनय ने छात्रों छात्राओं के बीच उन्हें काफ़ी लोकप्रिय बना दिया था। तो ये सारी बातें हैं। देखिए, एक चीज बता दें, हमारा ख्याल है कि Banaras में कारंत जी को एक साहित्यिक वातावरण मिला था।
उन दिनों Banaras में जो आज जाने माने कवि हैं या कथाकार हैं या आलोचक हैं या पत्रकार हैं, ऐसे ढेर सारे लोग 50 और 60 के दशक में Banaras में थे। नामवर सिंह थे, त्रिलोचन थे, केदारनाथ सिंह थे, रामदर्श मिश्र थे, विश्वचंद्र शर्मा थे, विद्यासागर नौटियाल थे। कारंत जी ने कहीं ये भी लिखा है कि वे कम्युनिस्ट पार्टी के प्रभाव में भी आए थे। ये सारा कुछ जो कुछ हुआ था Banaras में रह के हुआ था उनका। चूंकि नाटककार थे नहीं यहाँ, अभिनेता भी नहीं थे, अभिनेत्रियां भी नहीं थी, नाटक भी नहीं होते थे, तो साहित्य का यह समाज उनके लिए मजबूरी थी। प्रायः वे हमारे घर आया करते थे नामवर जी से मिलने के लिए। मैं पढ़ता था, विद्यार्थी था उन दिनों, देखता था, सुनता था उन्हें। फिर केदारनाथ जी के साथ घूमते हुए उन्हें देखता था, विजय मोहन के साथ, त्रिलोचन के साथ। तो जितने लेखक थे तो उनमें नाटक की समझ तो कन्नड़ ग्रुप से पैदा हो गई थी, अभिनय की क्षमता भी उनके भीतर पैदा हो गई थी, दिलचस्पी थी उनकी उसमें। लेकिन नाटक और साहित्य की दूरियां जो खत्म हुई कारंत जी के भीतर की, वो हमारा ख्याल कि वो स्थल Banaras है और Banaras है, विश्वविद्यालय है, अस्सी है, हनुमान घाट है जहाँ वो रहते थे। ये जगह क्यों हनुमान घाट और अस्सी आसपास है, दोनों में दूरी नहीं है। टहलते हुए लोग प्राय आया जाया करते हैं, कारंत जी भी प्राय आया जाया करते थे और लेखकों से भेंट हुआ करते थे अस्सी चौराहे पर चाय की दुकान में बैठते थे, सुनते थे, बातें करते थे। तो अपनी अपने साहित्यिक विवेक की उस क्षमता का उपयोग उन्होंने नाटक में किया, नाटक करने में। और इसी का प्रभाव है कि जो पहला नाटक मैंने लिखा था घुवास, मैंने कारंत जी को या तो फोन पर मैंने पूछा था, कारंत जी आए थे, उनसे अनुमति ली थी कि वह मैं आपको समर्पण करना चाहता हूँ नाटक, और वह नाटक मैंने कारंत जी को समर्पित किया था। ऐसा है कि आचार्य द्विवेदी जी के आने के बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जब अध्यक्ष होकर आए तो यह एक आकृष्ट करने वाला नाम था हिंदी में दिलचस्पी रखने वाले किसी भी आदमी के लिए कि Kashi हिंदू विश्वविद्यालय में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। एक बड़ा आकर्षण था।
उन दिनों मेरी जानकारी में दक्षिण भारत में जितने विश्वविद्यालय थे उनमें कहीं भी हिंदी विभाग नहीं था। अगर रहा होगा तो नाम मात्र का रहा होगा। उस समय केरला से, कर्नाटक से, तमिलनाडु से, आंध्रा से, उड़ीसा से, दूसरे दूसरे प्रांतों से लड़के पढ़ने के लिए आया करते थे Kashi विश्वविद्यालय में। वे इलाहाबाद नहीं जाते थे, लखनऊ नहीं जाते थे, पटना नहीं जाते थे। आचार्य द्विवेदी के आकर्षण के कारण ज़्यादा बड़ी संख्या में आया करते थे साउथ के लड़के, दक्षिण के लड़के विद्यार्थी पढ़ने के लिए, और यह उनकी संख्या कम नहीं होती थी। यानी आठ, दस, बारह लड़के हों दक्षिण से हिंदी पढ़ने के लिए आए, जबकि माहौल उस तरफ का हिंदी के पक्ष में नहीं था। आज़ादी मिल गई थी लेकिन माहौल बहुत हिंदी के पक्ष में नहीं था। लेकिन जिन विद्यार्थियों की दिलचस्पी थी हिंदी पढ़ने की, वे विद्यार्थी अच्छी खासी संख्या में आया करते थे। मेरा ख्याल है कि कर्नाटक में नाटकों में काम करते हुए अगर Banaras के प्रति आकर्षण था, दो तीन बातें इस सिलसिले में करना चाहता हूँ। एक तो यह कि जब हिंदी में नाटक करना है तो कारंत जी के दिमाग में था कि Banaras में रह के हिंदी सीखनी चाहिए। हिंदी बोलने का लहजा, हिंदी कैसे बोलते हैं, वाक्य विन्यास कैसा होता है, शब्द कैसे होते हैं, तो हिंदी का पूरा मिजाज अगर पकड़ना है तो Banaras आना चाहिए। और इसे संयोग के रूप में मैं नहीं देखता हूं कि इंटरमीडिएट से लेके बीए तक की सारी परीक्षाएं कारंत जी ने Kashi विश्वविद्यालय के किसी न किसी कॉलेज से की हैं या स्कूल से की हैं। और जब कर लिया बीए, तब यहाँ करने के लिए आए एमए कारंत जी। और जैसा मैंने बताया कि अच्छी खासी संख्या हुआ करती थी उन दोनों दक्षिण की, लेकिन कारंत जी उनके संपर्क में कम रहते थे, खांटी बनारसी लोगों के संपर्क में ज़्यादा रहते थे, संभवतः हिंदी सीखने की ही गरज से कि वे बोलते कैसे हैं। और यहाँ रहते हुए कारंत जी ने यानी उनसे मिलने पर, बातचीत करने पर कहीं कहीं अटकते थे, <laughs> लेकिन बड़े सहज रूप में हिंदी बोलते थे। बिल्कुल नहीं लगता था कि वे कन्नड़ भाषा भाषी हैं। मैंने प्रेमा जी को यहाँ Banaras में नहीं देखा। उस दौरान के बारे में बताने वाले एक और सज्जन हैं जिन्होंने मदद की थी, वे कलकत्ता में हैं, कोलकाता में कृष्ण बिहारी मिश्र जी।
मिश्रा मिश्रा जी हाँ हम्म हम्म हाँ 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 अच्छा
हाँ, कृष्ण बिहारी मिश्र जी, वे सीनियर थे हमसे। हाँ, तो कृष्ण बिहारी मिश्र वे कुछ बता सकते हैं इसके बारे में। प्रेमा जी को मैंने दिल्ली में ही देखा था, उनके घर पर।
हम्म हम्म
अब कौन सी कॉलोनी है या इलाका था जहाँ घर लेके रहते थे, वहीं पर खाने पर बुलाया था।
हम्म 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 हम्म
मैं किसी काम से गया था, शुरुआती दिनों में ही, इकसठ बासठ की बात है, शुरुआती दिनों में मैं गया हुआ था, तो वहीं उन्होंने Karanth जी ने अपने यहाँ बुलाया था, मैं गया था।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण बात अब भी मैं कहना चाहता हूँ Karanth जी के बारे में, पता किया जाना चाहिए उनके एक अजीब तरह के वैराग्य भाव के बारे में। सारा कुछ करते थे, बड़े लिप्त होके करते, डूब के करते सब कुछ, लेकिन सब मिला के उस आदमी के भीतर एक अनासक्ति का भाव था चीजों में। मैंने बताया कि जहां भी देखा उन्हें अकेला देखा मैंने, लोगों के साथ या भीड़ में कहीं मैंने अकेला नहीं देखा। यानी भोपाल में देखा, घर पर भोपाल में अशोक वाजपेयी थे, स्वामीनाथन थे, विजय मोहन सिंह थे, ढेर सारे लोग थे और अच्छा खासा वातावरण था वहाँ, लेकिन कलाकार भी अच्छी खासी संख्या में थे। लेकिन वहाँ भी Karanth जी को मैं बियर की एक बोतल के साथ और गिलास के साथ अकेले बैठे हुए देखता था। यहाँ भी बताया कि Kashi विश्वविद्यालय में जब स्कंदगुप्त खेला जा रहा था, सारी तैयारियां कर रहे थे अलखनंदन, सब कुछ, Karanth जी लक्ष्मण दास अतिथि गृह में कमरा नंबर एक के कमरे में अकेले चुपचाप बैठे हुए थे। हाँ, वही बियर ली हुई अकेले। मैं गया, मैंने कहा आप क्यों नहीं चल रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि अलखनंदन काफ़ी है, कर लेगा वो।